कुछ लोग जो हैं वो ग्लोबल बाबा नाम के फिल्म को दिखा रहे हैं और कह रहे हैं कि ये देखो, हम जो हैं वो आपसे पहले जो हैं बॉलीवुड में काम किए हैं। लेकिन उन लोगों को ये भी पता नहीं है कि उस ग्लोबल बाबा में उनकी हैसियत और bhojpuri का क्या औकात है, वो उनसे दिखा दिया गया था। ट्रांसजेंडर के बैकग्राउंड में पीछे गाना गाते हैं और ग्लोबल बाबा के फिल्म को दिखाते हैं। ऐसे लोगों पे और ऐसी मानसिकता वाले लोग पे थू है। और शायद उनको पता नहीं है कि जिस समय सुपरस्टार धर्मेंद्र जी का दौर चल रहा था, उनसे पहले pawan singh काम कर चुके हैं धर्मेंद्र के साथ बॉलीवुड। तो पता ना हो तो कुछ ना बोला कर, और अगर नहीं है तो जाके सर्च कर लो कि धर्मेंद्र के साथ पावर स्टार pawan singh कब काम किए थे और ग्लोबल बाबा वाला बी ग्रेड फिल्म में ट्रांसजेंडर का पीछे कौन गाना गाया था। और जहाँ तक बात रहा लकीर पे चलने के लिए, तो pawan singh जो कर दिए हैं उसी पे तुम लोग चलते हो और चलोगे भी। pawan singh ने सबसे पहले बॉलीवुड में गाना बनाया, तुम लोगों ने बनाना स्टार्ट कर दिया। pawan singh ही वो शख्स हैं, इकलौते शख्स जो बॉलीवुड छोड़ो, हिंदुस्तान छोड़ो, अमेरिका के डांसर को लाके bhojpuri में नचाए हैं। इसीलिए वो कहते हैं कि जो तुम लोग सपना में भी नहीं सोचे होगे उसको लाके bhojpuri में नचाएंगे, समझे, उसको लाके नचाएंगे। और पहला ऐसा इकलौता शख्स है जो कि Hollywood तक, Hollywood के भी डांसरों को लाकर bhojpuri में नचाए हैं। तो अब तुम लोग वो काम करोगे तो किसके लकीर पे रेंगोगे? pawan singh के ही लकीर पे। अगर इतना ही दम है तो कोई 100 करोड़ का मूवी बना के दिखा दो, लेकिन वो तुम लोग से नहीं होगा। हम गारंटी देते हैं कि वो भी काम pawan singh पहले करेंगे, क्योंकि क्रैक फाइटर का रिकॉर्ड तो तुम लोग से टूट नहीं रहा है। और चल दिए हो अपने आप को तीस मार खान बनने। दम है तो क्रैक फाइटर जैसा महंगा मूवी बना के दिखाओ, तुम लोग से नहीं बनेगा, क्योंकि पहला काम pawan singh करेंगे तभी तुम कर पाओगे। उम्मीद है कि समझ गए होगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपने भाई को दीजिएगा इजाज़त। Love you, take care, bye.